Hey guys, thank you so much for coming back. कैसे हैं आप बच्चे लोग सारे? मेरा नाम है Sunil Adhikari. चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। आज का वीडियो अगेन बच्चे लोगों बहुत ही ज्यादा खास होने वाला है। स्पेशली आज का वीडियो है क्लास 10th पास कर कर, चाहे आपने कैसे भी पास करी हो, 11th में जो बच्चे मूव हो रहे हैं या फिर अभी 10th में हैं, आए हैं और सोच रहे हैं अभी से, जो कि अच्छी बात है कि सर हमें 11th में 12th में क्या स्ट्रीम रखनी है, क्या कॉम्बिनेशन रखना है और 12th के बाद हमारा फ्यूचर क्या होने वाला है। तो आज के वीडियो या आज का वीडियो stream selection सीरीज का एक और हमारा नया वीडियो है, जहां पर बात करने वाले हैं one of the most favourite stream. Stream क्या होता है? स्ट्रीम, commerce stream के बारे में। जी हां, कॉमर्स सब्जेक्ट की A to Z पूरी जानकारी आज के वीडियो में आपको मिलने वाली है। Commerce stream किन बच्चों को लेनी चाहिए, क्या सब्जेक्ट आते हैं, क्या एडिशनल सब्जेक्ट और ऑप्शनल आपको मिलते हैं अगर लेते हैं 10th 11th 12th में, नहीं 11th और 12th में, तो 12th के बाद कौन कौन से कैरियर ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। तो आज का वीडियो stream selection पे होने वाला है, commerce stream पे होने वाला है। पूरा देखिएगा एंड तक और बताइएगा commerce stream आप चूज कर रहे हैं या नहीं। अगर कर रहे हैं तो फ्यूचर में कैसे वीडियोस आप मुझसे एक्सपेक्ट करते हैं। चलिए बातें कम करते हैं और सीधा चलते हैं हम वीडियो पे। सबसे पहले हम देखने वाले हैं कौन कौन से मेन सब्जेक्ट हैं। जैसे ही देखिए आप कॉमर्स में एंट्री लेते हैं, जैसे मैंने बहुत सारे वीडियोस में आपको बताया है, तीनों स्ट्रीम इक्वली इफेक्टिव है, एफिशिएंट है आपको फ्यूचर में सक्सेसफुल बनाने के लिए। तो आपको अपना कैरियर ऑप्शंस जो कि आपको 12th के बाद करना है वो दिमाग में रखते हुए स्ट्रीम को सेलेक्ट करना है। हो सकता है बैंकिंग, फाइनेंशियल लाइन में, कॉमर्स से रिलेटेड लाइन में आपको इंटरेस्ट हो, तो अगर आपने कॉमर्स चुनी है तो वहां पर सब्जेक्ट का सही चुनाव सिलेक्शन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, राइट। देखिए यहां पर सबसे पहले मेन सब्जेक्ट आपको देखने को मिलते हैं, या हर जो स्कूल होता है वो आपको मेन सब्जेक्ट ऑफर करता है। हमारे कॉमर्स सब्जेक्ट में, कॉमर्स बैकग्राउंड में यहां पर सबसे पहला सब्जेक्ट आता है अकाउंटेंसी। कौन सा सब्जेक्ट आता है? अकाउंटेंसी। अच्छा, इस सब्जेक्ट के बारे में मिथ यह है कि ये मैथमेटिक्स का छोटा या बड़ा भाई है, जो कि गलत है, राइट। मैथमेटिक्स और अकाउंटेंसी में दूर दूर का रिलेशन है, आसपास का नहीं, दूर दूर का रिलेशन है।
थोड़ा बहुत यहां पर कैलकुलेशन वगैरह आता है, लेकिन मैथमेटिक्स जितना आपको अकाउंटेंसी कभी नहीं डराएगा। यहां पर कोई थ्योरम नहीं आती, यहां कोई टिपिकल फॉर्मूले नहीं आते, एज सच यहां पर कोई नहीं, यहां पर ऐसा कुछ नहीं है। सिंपल कैलकुलेशन आती है, प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन अगर आपको आता है तो ये सिंपल सा हमारा अकाउंटेंसी लॉजिक बेस्ड सब्जेक्ट है, जहां पर 70% प्रैक्टिकल है। प्रैक्टिकल इन the sense है कैलकुलेशन। अकाउंटेंसी होता क्या है, जब भी कोई भी फर्म, कोई भी इंडिविजुअल पैसों का लेन देन, आउटफ्लो बाहर जाना, इनफ्लो पैसों का अंदर आना रिकॉर्ड करता है ना, खाता बनाते थे पिछले टाइम पे, तो वही recording of a transaction is called accountancy. Business transaction को रिकॉर्ड करना अकाउंटेंसी कहलाता है। तो नॉर्मल सी बात है, रिकॉर्ड मेंटेन करोगे तो कैलकुलेशन रहेगी, प्लस रहेंगे, माइनस रहेंगे, मल्टीप्लिकेशन रहेंगे, तो वो आपको करना पड़ता है। सिंपल सा ये हमारा सब्जेक्ट है। 70% प्रैक्टिकल, 30% थ्योरी, ये फंडा रहता है 11th और 12th में। आगे भी जाकर देखिए, कॉमर्स का बेस है अकाउंटेंसी। अगर आप सोच रहे हैं यार मुझे बहुत अच्छे कोर्सेज करने हैं, सीए करना है, सीएस करना है, ACCA करना है, सीएफपी करना है, सीपीए करना है, सीएफए करना है, ऐसे फाइनेंशियल सेक्टर से रिलेटेड अगर आपको इंटरेस्ट है, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड आपको इंटरेस्ट है, तो अकाउंटेंसी कोर सब्जेक्ट रहने वाला है आपका। शुरुआत से ही फोकस करना जरूरी है। और ये सबसे ऊपर मैंने इसलिए रखा है क्योंकि ये सबसे ज्यादा वेटेज कवर करता है कॉमर्स बैकग्राउंड या फिर सब्जेक्ट में। यहां तक क्लियर हो रहा है? कोई कंफ्यूजन? सिंपल हो रहा है, समझ में आ रहा है? चलिए बिजनेस स्टडीज, अब ये हमारा बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, बिजनेस रिलेटेड। ये बहुत रेलेवेंट है आने वाले 10 से 20 सालों के लिए ये सब्जेक्ट, क्योंकि यहां पर बताया जाता है बिजनेस कैसे ओपन करना है, जो कि मैं और बहुत सारी फैकल्टी जो बिजनेस की वो एनकरेज भी करती है बच्चों को कि फ्यूचर में जाकर वो कहीं ना कहीं खुद का स्टार्टअप या बिजनेस स्टार्ट करें, जो कि आप भी चाहते हैं। तो ये सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। ऑलमोस्ट सब कुछ हमारा यहाँ पर थ्योरेटिकल एस्पेक्ट में है, थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क है, राइट। केस स्टडी वगैरह रहती है यहाँ पर, लेकिन एज सच कोई प्रैक्टिकल एस्पेक्ट नहीं है यहाँ पर। पूरा बिजनेस से रिलेटेड है, बिजनेस को कैसे फॉर्म करना है। 12th में मैनेजमेंट का एस्पेक्ट आपका आ जाता है, राइट। फंडामेंटल्स ऑफ बिजनेस आता है 11th में, fundamentals of business and finance, और 12th level पर आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट आ जाता है, या बिजनेस को कैसे मैनेज करना है आपका मैनेजमेंट का एस्पेक्ट आ जाता है, स्टाफिंग वगैरह आ जाता है, प्लानिंग वगैरह आ जाता है आपका। तो ये जो हायर लेवल पे कॉलेज में भी आपको बीबीए लेवल पे, एमबीए लेवल पे जो पढ़ाया जाता है, उसका कहीं ना कहीं एक झलक आपको 12th में मिल जाती है, राइट। आगे है इकोनॉमिक्स हमारा, जैसे कि आप जानते हैं इकोनॉमिक्स आपने पढ़ा हुआ है 10th में, राइट। तो उसी का ही थोड़ा सा एडवांस एक्सटेंशन आपको देखने को मिलता है।
इकोनॉमिक्स में 50-50 रहता है, 50% प्रैक्टिकल रहता है, प्रैक्टिकल भी ग्राफ टाइप में रहता है, तो इतना कोई हार्ड कोर प्रैक्टिकल नहीं है, 50% हमारा थ्योरी रहता है, जैसे आप जानते हैं, सिंपल हो रहा है। चलिए, यहां पर स्टैट्स भी इकोनॉमिक्स का ही पार्ट माना जाता है, राइट। अलग अलग स्टेट बोर्ड का, सीबीएसई का सिलेबस अलग है, कई में 11th में है स्टैटिस्टिक्स, कई में 12th में है स्टैटिस्टिक, तो आप वो मैनेज कर सकते हैं इकोनॉमिक्स में, राइट। इंग्लिश की बात करें, मुझे समझाने की जरूरत नहीं है, बचपन से जब से आपकी स्टडी चालू हुई है ये सब्जेक्ट ने आपको परेशान बचपन से करा है, तो इस सब्जेक्ट के बारे में जितना मैं जानता हूं उतना ही आप जानते हैं। सेम एज it is, थोड़ा सा एडवांस रूप आपको 11th और 12th में मिलता है इंग्लिश का। तो ये हो गए हमारे कॉमर्स के चार कोर सब्जेक्ट, मेन सब्जेक्ट। अब बारी आती है एक कॉमर्स के साथ ऑप्शनल चुनने की, जो कि कंपलसरी है, that means चार सब्जेक्ट के साथ एक ऑप्शनल चुनना। ऑप्शनल कौन से? ये सारे ऑप्शनल में से एक ऑप्शनल चुनना जरूरी है। और चाहें तो यहां पर है और, मतलब चाहें तो एक एडिशनल सब्जेक्ट भी हम चूज कर सकते हैं। That means चार मेन सब्जेक्ट, तो तीन हो गए, चार मेन सब्जेक्ट, एक ऑप्शनल और एक एडिशनल। ज्यादातर सीबीएसई तो ऑफर करता ही है, ये स्टेट बोर्ड भी ऑफर करता है, राइट। एडिशनल सब्जेक्ट के बारे में मैं अलग से वीडियो बना चुका हूं, additional subject by Sunil Adhikari डालेंगे तो आपको जितने भी कंफ्यूजन है एडिशनल सब्जेक्ट को लेकर वो दूर हो जाएंगे। Optional subject by Sunil Adhikari डालेंगे तो ऑप्शनल में कौन सा चूज करूं वो भी आपको क्लियर हो जाएगा। मैं इस वीडियो में भी बताने वाला हूं, वो वीडियो में डिटेल में समझाया हुआ है मैंने, राइट। चलिए, ऑप्शनल सब्जेक्ट एडिशनल सब्जेक्ट कौन कौन से मिलते हैं वो आपको मैं बता देता हूं। हर स्कूल अपने अलग अलग ऑप्शनल और एडिशनल सब्जेक्ट देता है, तो लड़ने मत लग जाना कि सर सुनील अधिकारी सर ने तो ये सारे ऑप्शन बताए थे, हमारा स्कूल तो ये ऑप्शन नहीं दे रहा है। अलग अलग स्कूल अलग अलग ऑप्शनल सब्जेक्ट देता है, डिपेंड करता है उस सब्जेक्ट के टीचर है या नहीं आपके स्कूल में, नहीं है तो क्या रखना चाहता है या नहीं आपका स्कूल, लैब्स वगैरह है, ग्राउंड्स वगैरह है, सब कुछ डिपेंड करता है ऑप्शनल और एडिशनल में। सबसे पहला मिलता है कॉमर्स के साथ आप ऑप्शनल या फिर एडिशनल में रख सकते हो इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस, जिसको हम कंप्यूटर साइंस भी बोलते हैं, जिसको हम IT information technology भी बोलते हैं। तो जिन बच्चों को भी थोड़ा सा कंप्यूटर का कीड़ा है, कंप्यूटर लाइन में इंटरेस्ट है, चाहते हैं फ्यूचर में कंप्यूटर सेक्टर में ही वर्क करना, they can choose out of these three. Simple. Physical education खेल प्रेमियों के लिए है, जिन बच्चों को भी खेलने में कूदने में इंटरेस्टेड है और लगता है कि यार सर ये बहुत हैवी सब्जेक्ट हो गए, हमें एक लाइट सब्जेक्ट चाहिए, हमें खेलना कूदना पसंद है, कैरियर तो मस्ती मजाक करते हुए हमारा बन ही जाएगा, राइट। हमें खेलना पसंद है, फिजिकल हम एक लाइट सब्जेक्ट रखेंगे, स्कोरिंग सब्जेक्ट रखेंगे, तो आप फिजिकल एजुकेशन भी चूज कर सकते हो। साथ ही में अगर इसी को ही आपको प्रोफेशन बनाना है तो उसके लिए भी मैं कोर्सेज आपको बताऊंगा। 12th के बाद स्पोर्ट्स लाइन में अपना कैसे करियर बनाना है, ऐसे कई वीडियो है मेरे, sports management by Sunil Adhikari search करेंगे आपको वीडियो मिल जाएगा।
Physical education भी आप चूज कर सकते हैं, one of my favourite. Mathematics भी आप चूज कर सकते हैं, कब लेना है कब नहीं लेना, ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है मैथमेटिक्स पर सुनील अधिकारी डालेंगे, वीडियो मिल जाएगा। यहां पर सिंपल सा ये समझ लीजिए हर बार की तरह कि मैथमेटिक्स अच्छी है, मजा आता है करने में, तो कॉमर्स विद मैथमेटिक्स से बढ़िया कॉम्बिनेशन आपको नहीं मिल सकता अगर मैथमेटिक्स अच्छी है। अच्छी नहीं है, देखते ही चक्कर आते हैं, चक्कर आना कॉमन सी चीज है मैथमेटिक्स को देखकर, तो मैथमेटिक्स आपके लिए नहीं है। You can move on to the other option. Entrepreneurship, businessman वाला कीड़ा है, सर मुझे तो बिजनेस ही करना है, खुद का करना है, फैमिली बिजनेस को आगे बढ़ाना है, so what would be the best optional subject for me? Entrepreneurship आप चूज कर सकते हैं, ईपी इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। Then you have a psychology, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, राइट। माइंड की स्टडी करनी है, लोगों को देखते ही उनका बिहेवियर, नेचर, पर्सनैलिटी आपको समझनी है, बिन बोले लोगों को पढ़ना है। Psychology is the subject for you. ये हर फील्ड में आपके काम में आता है, चाहे आप कोई भी एमएनसीज में वर्क करें, प्राइवेट सेक्टर में वर्क करें, गवर्नमेंट सेक्टर में वर्क करें, सिविल सर्वेंट बन जाए, लाइफ के हर पहलू में you need a good psychological framework, right. Legal studies, legal studies मतलब लॉ लाइन में जिन बच्चों को भी इंटरेस्ट है, हमें सर एडवोकेट बनना है, लॉयर बनना है, जज बनना है, मैजिस्ट्रेट बनना है, राइट, लीगल स्टडीज चुन सकते हैं। और 12th के बाद अपना लॉ में कैसे इंटीग्रेटेड एलएलबी कर कर अपना कैरियर स्टैब्लिश कर सकते हैं। इंटीग्रेटेड एलएलबी क्या होता है sir? Integrated LLB by Sunil Adhikari डालकर यूट्यूब में सर्च करेंगे, वीडियो आपके सामने, सामने नहीं सामने हाजिर हो जाएगा। मल्टीमीडिया ये भी ऑप्शनल मिलता है, तो थोड़ा सा एनिमेशन, थोड़ा सा कहीं ना कहीं गेमिंग वगैरह में इंटरेस्टेड है, प्रेजेंटेशन वगैरह में, you can choose multimedia. Marketing भी ऑप्शनल मिलता है, कई बहुत कम स्कूल हैं जो देते हैं लेकिन मिलता है। स्टॉक मार्केट भी है, तो कहीं ना कहीं एडवर्टाइजिंग वाली लाइन में एमएनसीज वगैरह कॉर्पोरेट सेक्टर में अगर आपको वर्क करना है या फिर स्टॉक मार्केट में जनरली इंटरेस्ट है तो आप चूज कर सकते हैं, नहीं तो मैंने आपको सारे फील्ड समझा दिए, राइट। अब कैरियर ऑप्शंस की बात करूंगा और प्लस बताने वाला हूं 12th के बाद कौन सी डिग्री आप कर सकते हैं। अच्छा, एक और चीज, मेजोरिटी ऑफ the जो कोर्सेज होते हैं उनके ऊपर मेरा वीडियो है और मैंने ई बुक एक लॉन्च करी है, रिसेंटली मैंने लॉन्च करी है, बहुत ही गजब का रिस्पॉन्स मिला है बच्चों का। Top 21 career options after 12th, मतलब अगर आपके पास 11th और 12th में कॉमर्स है तो बहुत कंफ्यूजिंग सिचुएशन ये रहती है कि 12th के बाद क्या करना है, तो उस ई बुक में जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, मैंने समझा रखा है आपको कि आने वाले 5 से 10 साल में कौन से वो 21, देखिए 5-6 ही समझाता तो कई बच्चों को वो सूट करते, कई नहीं करते, तो मैंने जितने अच्छे कैरियर ऑप्शंस हैं कॉमर्स में 21 कैरियर ऑप्शंस की मैंने वहां पर पूरी लिस्ट बनाई है और पूरा आपको समझाया है कौन से वो कोर्सेज हैं, क्या बेनिफिट है, कैसे एडमिशन लेना है, कौन से कॉलेजेस में एडमिशन लेना है।
ई बुक मैंने तैयार करी है, अगर आप सीरियस हैं कॉमर्स फील्ड में ही कैरियर बनाने में आफ्टर 12th भी, हो सकता है 11th 12th में इतनी नफरत हो जाए कॉमर्स से कि आप ले ही ना, लेकिन जो बच्चे सीरियस हैं, राइट, 11th में है, 12th में है या सोच रखा है कॉमर्स में ही फ्यूचर है हमारा, सो वो ई बुक आप डाउनलोड करिए, पढ़िए। जो भी क्वेश्चन आता है मुझे डीएम करिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। वैसे सारे डाउट आपको क्लियर हो जाएंगे, नहीं तो गूगल बाबा आपकी सहायता के लिए हमेशा अवेलेबल रहते ही हैं। प्लीज डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करना मत भूलना अगर आप सीरियस हैं तो, नहीं हैं तो आगे बढ़ते हैं वीडियो में। चलिए कैरियर ऑप्शंस की बात करूं, बहुत सारे कैरियर ऑप्शंस हैं, 10 मेजर मेजर कैरियर ऑप्शंस मैंने यहां पर डिस्कस कर रखे हैं, राइट। सबसे पहला है सीए, चार्टेड अकाउंटेंसी। वैसे तो आर्ट्स वाले साइंस वाले भी कर सकते हैं, लेकिन ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाता है उनके लिए साइंस या आर्ट्स बैकग्राउंड से सीए बनना, राइट। तो कॉमर्स के लिए ज्यादा प्रेफर करता है अकाउंटेंसी, तो चार्टेड अकाउंटेंसी हमारा सबसे पहला कैरियर ऑप्शंस होता है। अकाउंटेंसी बहुत ही सुपीरियर लेवल की चाहिए, क्योंकि थ्रू आउट your courses ये 4 साल का मिनिमम हमारा टाइम लगता है सीए बनने में, और हमारा कोर जो है 80% सिलेबस अकाउंटेंसी के अराउंड ही रिवॉल्व होता है। कंपनी सेक्रेटरी हमारा लीगल लाइन से रिलेटेड कोर्स है। ये हमारा क्या है, ये हमारी डिग्री नहीं है, डिग्री आपको लेनी पड़ेगी इसके साइमल्टेनियसली। वैसे इनको जो सीए वगैरह कोर्स को अब पोस्ट ग्रेजुएट का एक रिकॉग्निशन मिल गई है, राइट। तो इसके साथ साथ आप ग्रेजुएशन भी कंटिन्यू रखेंगे तो वो बेनिफिट मिलेगा आपको। सीएस लीगल लाइन से रिलेटेड हमारा एक कोर्स होता है जो कि आप कर सकते हैं, राइट। रिलेटिवली काफी ईजी रहता है हमारा सीए के कंपेरिजन में, राइट। एक्चुअरियल साइंस होता है, आपने देखा होगा इंश्योरेंस सेक्टर वगैरह में प्रीमियम जो कैलकुलेशन करी जाती है, ये भी एक बहुत ही नई इमर्जिंग फील्ड है जिसपे बहुत बच्चे कैरियर बना रहे हैं। कंपटीशन थोड़ा कम है इस लाइन में, राइट। मैनेजमेंट लाइन में अपना कैरियर बना सकते हैं, राइट। एक्चुअरियल साइंस में बच्चा बीएससी भी होती है और बीकॉम भी होता है स्पेशलाइजेशन में। मैनेजमेंट लाइन में आप कैरियर बना सकते हैं, बीबीए कर सकते हैं, बीबीएस कर सकते हैं, बीएमएस कर सकते हैं, अलग अलग नाम से मैनेजमेंट के कोर्सेज जाने जाते हैं। तो आप मैनेजमेंट सेक्टर में भी अपना कैरियर बना सकते हैं। एम आई मेकिंग सेंस हो रहा है क्लियर? इकोनॉमिक सेक्टर में आप बीए इकोनॉमिक्स कर सकते हैं या फिर BBE bachelor of business economics का कोर्स कर सकते हैं। तो इकोनॉमिक्स भी एक अच्छा कैरियर ऑप्शन है आफ्टर 12th, right. Interest को, पैशन को फॉलो करना है। हो सकता है आप अकाउंटेंसी बिल्कुल पसंद ना हो, सीए कोर्स फिर आपके लिए नहीं है। लीगल लाइन में इंटरेस्ट है तो पहले ही लीगल स्टडीज ऑप्शनल ले लो, आगे जाके मदद मिलेगी सीएस में भी, राइट। तो ये आपको कहीं ना कहीं अपना कैरियर सोचकर ऑप्शनल चुनने पड़ते हैं, सिंपल। चलिए बैंकिंग एंड फाइनेंस में अगर आपको इंटरेस्ट है तो कोई भी प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर में आप वर्क कर सकते हैं, इससे रिलेटेड ही कोर्स कर सकते हैं। बीकॉम फाइनेंस से कर सकते हैं, बीकॉम बैंकिंग एंड फाइनेंस से भी कर सकते हैं, तो ये स्पेशलाइजेशन आपको मिलती है। बीबीए फाइनेंस से कर सकते हैं, बैंकिंग और फाइनेंस में कैरियर बनाने के लिए, राइट। तो अलग अलग ऑप्शन आपको मिलते हैं। स्पोर्ट्स मैनेजमेंट बीबीए कर सकते हैं, बीबीए इन स्पोर्ट्स मैनेजमेंट कर सकते हैं, या फिर स्पेसिफिकली बीपीएड एक कोर्स होता है बैचलर इन फिजिकल एजुकेशन, वो आप कर सकते हैं। लीगल लाइन में अगर आपको इंटरेस्ट है तो 12th के बाद ही इंटीग्रेटेड हमारा बीकॉम एलएलबी या बीएलएलबी कोर्स होता है वो आप कर सकते हैं, बीएससी एलएलबी भी होता है, लेकिन ज्यादातर कॉमर्स वालों को बीकॉम एलएलबी या फिर बीबीएलएलबी ही सूट करेगा, राइट। लॉ लाइन में के बाद है हमारा होटल मैनेजमेंट, बीएचएम कर सकते हैं, स्पेसिफिक कोर्स है बैचलर इन होटल मैनेजमेंट। जिन बच्चों को भी होटल लाइन में इंटरेस्ट है वो 12th के बाद होटल मैनेजमेंट लाइन चूज कर सकते हैं। टीचिंग लाइन में जिन बच्चों को भी इंटरेस्ट है वो बीकॉम के बाद एमकॉम कर कर कॉलेज लेवल पे बताया था, उसके बाद यूजीसी नेट फाइट करना है, बीकॉम एमकॉम, उसके बाद यूजीसी नेट, और फिर आप एलिजिबल हो जाते हैं एज अ लेक्चरर, किसी भी कॉलेज में आप टीच कर सकते हैं। स्कूल लेवल पे आपको पढ़ाना है तो 12th के बाद ही बीकॉम बीएड एक 4 साल का इंटीग्रेटेड कोर्स है जो कि आप कर सकते हैं अगर आपको टीचिंग लाइन में स्कूल में पढ़ाना है। सिंपल हो रहा है। चलिए, तो ये टॉप 10 मैंने बात कर ली है कैरियर ऑप्शंस की टीचिंग में। देखिए, कॉमर्स के थ्रू आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी इन the sense है सिविल सर्विसेज के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड आप अप्लाई कर सकते हैं, इंश्योरेंस से रिलेटेड आप अप्लाई कर सकते हैं, रेलवे में नॉन टेक्निकल एस्पेक्ट में आप अप्लाई कर सकते हैं, आर्म्ड फोर्सेज में नॉन टेक्निकल जितनी भी पोस्ट होती है उनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट। तो वेरियस कैरियर ऑप्शंस हैं कॉमर्स के बाद, राइट। बहुत सारे ऑप्शंस आपके खुल जाते हैं, वो आपके ऊपर है कि आपने कौन सा ऑप्शनल अपना चुना है, राइट। मैथ्स अच्छी रहती है तो मैथ लेते हैं, तो आगे जाके जितने भी एंट्रेंस होते हैं 12th के बाद वहां पर भी बेनिफिट मिलता है, plus competition exam, government examination अगर आप देते हैं तो वहां पर भी आपको बेनिफिट मिलता है, राइट। तो उम्मीद कर रहा हूं सारे एस्पेक्ट मैंने कॉमर्स के कवर कर लिए होंगे। वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक करे बिना जाइएगा मत, और अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं प्लीज उस टॉपिक का नाम मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा, ताकि मुझे आइडिया मिल सके कि नेक्स्ट टॉपिक मुझे किस वीडियो पे बनाना है, किस वीडियो पे मुझे नेक्स्ट टॉपिक बनाना है, राइट। थोड़ा ये उल्टा हो गया, राइट। तो उम्मीद कर रहा हूं वीडियो पसंद आया होगा आपको। डिस्क्रिप्शन में वेरियस लिंक है मुझे वेरियस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो करने का, Instagram पे, टेलीग्राम में हमारा ग्रुप है, सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है। Plus e book 21 career options after 12th का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.